हेलो फ्रेंड्स, तो अभी कुछ दिनों में दिल्ली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्ज़ाम है अभी, तो उसके जो प्रीवियस इसके जो, अ, अंदर जो क्वेश्चंस आए हैं उन सब क्वेश्चंस को हमारे जो IFAS है वो डिस्कस कर रहा है, चाहे वो Physics हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे बायोलॉजी हो, चाहे मैथमेटिक्स हो, इन सब के जो प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चंस है, आ, उनको डिस्कशन कर रहे हैं अभी हम, ठीक है। कल हमारे Physics के अंदर साहिल सर ने क्वांटम मैकेनिक्स के जो क्वेश्चंस थे उनको डिस्कस किया है ना, और साथ में जो हमारी जो ऑनलाइन क्लासेज चल रही है Physics की है, अपने लाइव क्लास भी चल रही है, साथ में लाइफ साइंस की चल रही है और बायोकेमिस्ट्री की चल रही है IIT JAM के लिए, और लाइफ साइंस की जो NET के लिए चल रही है, केमिस्ट्री की चल रही है, केमिकल साइंस की, ठीक है। तो अब अगर आपके कोई फैमिली के अंदर भाई और या बहन कोई भी आपके रिलेटिव्स है जो अभी नीट की तैयारी कर रहे हैं या फिर NET की कर रहे हैं, IIT JAM की कर रहे हैं या फिर DU की कर रहे हैं, DU MSc के लिए, ठीक है, तो आप IFAS से हेल्प ले सकते हो, ठीक है। और Physics ही नहीं, जैसे अपने आपके कोई भाई बहन है जो केमिस्ट्री के अंदर, अ, MSc का एग्ज़ाम देने वाले हैं, MSc के लिए, अ, DU का, तो उसके वीडियो भी अवेलेबल है या फिर एक दो दिन में अवेलेबल हो जाएंगे, तो वो सब आप देख सकते हो, ठीक है। तो मैं, अ, डिस्कस करूंगा अपने प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस आ रखे हैं अपने DUET के, अ, 2016, 17, 18 और 19 के इलेक्ट्रॉनिक्स के जो क्वेश्चंस हैं वो सब मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आया था 2016 के अंदर, टूज कॉम्प्लीमेंट। फर्स्ट मैं एक आपको एग्जांपल बताता हूँ कि कैसे डेसिमल नंबर का जैसे बाइनरी में कन्वर्ट करके टूज कॉम्प्लीमेंट लेते हैं, ठीक है। तो देखिए मान लेते हैं डेसिमल नंबर 11 है, उसका बाइनरी क्या होगा, 1011 होगा, ठीक है। अब इसका कॉम्प्लीमेंट लेना है तो फर्स्ट हम क्या करेंगे, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे। वंस कॉम्प्लीमेंट लेने के लिए क्या करना होगा कि बाइनरी नंबर है, बाइनरी नंबर के अंदर जो मैक्सिमम नंबर होंगे ना उसमें से इसको माइनस करना है, ठीक है। तो मैक्सिमम क्या होगा, 1 1 1 1 होगा, इसमें से हम ये माइनस करेंगे 11 को बाइनरी के अंदर 0 1 1 1, इसको माइनस किया तो क्या आया, 0 0 1 0 आया, ये है वंस कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। अब इसका टूज लेना है तो उसमें क्या करना है, 1 को ऐड करना है, तो ये 1 ऐड हो गया, 1 आ गया, 0 आ गया, 1 आ गया, 0 आ गया, ये टूज हो गया। अब अगर इस टूज का फिर से मैं अगर टूज कॉम्प्लीमेंट लूंगा तो मुझे वही नंबर मिलेगा जो बाइनरी के अंदर है।
ठीक है। इस टूज का फिर से मैं अगर टूज लूंगा तो मुझे वापस बाइनरी नंबर मिल जाएगा इलेवन का, ठीक है। तो इसका मैं क्या कर, जैसे अपने यहाँ पे लिखा हुआ है twos complement of binary number, तो ये टूज है तो इसका फिर से टूज लेंगे बाइनरी नंबर मिल जाएगा हमको, ठीक है। तो वही उसको अगर हम डेसिमल में लिखेंगे तो जो नंबर है वो डेसिमल में होगा, ठीक है। पर यहाँ पे क्या पूछा गया है, बीसीडी मतलब binary coded decimal. Binary coded decimal क्या होता है उसके बारे में अभी मैं डिस्कस करूंगा। उससे पहले फर्स्ट जो लिखा हुआ है इसका मैं क्या करूंगा, टूज कॉम्प्लीमेंट लूंगा। जो टूज कॉम्प्लीमेंट पहले दे रखा है उसका फिर से अगर टूज कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो बाइनरी में आ जाएगा वो, ठीक है। तो देखिए क्या करना है इसका, ये तो एग्जाम्पल था। देखिए one one zero one one zero zero, इसका टूज लेना है तो क्या करना होगा, इसके मैक्सिमम क्या होगा, ये सेवन बिट है तो seven bit maximum binary number क्या होगा, one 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 one, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, one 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 में से one zero sorry one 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 zero one one zero zero को माइनस करूंगा तो क्या आएगा, one one zero zero one zero zero आ गया। ये क्या है, वन आया। अब इसका टूज लेंगे फिर से, तो इसमें वन को ऐड किया मैंने तो क्या आएगा यहाँ पे जीरो, क्योंकि वन प्लस वन क्या होता है, टू होता है। बाइनरी के अंदर टू को क्या लिखते हैं, वन जीरो लिखते हैं, तो वन कैरी आया, इसमें वन आया फिर से, फिर वन प्लस वन क्या टू होगा, फिर से जीरो आएगा, यहाँ पे वन कैरी आएगा, ये आ गया, ठीक है। तो ये हो गया इस टूज का टूज कॉम्प्लीमेंट, मतलब नॉर्मल, ठीक है। अब जब मैंने आपको बताया है कि कोई भी जो नंबर है उसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे, फिर से अगर उसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो वो नंबर आ जाएगा वापस। अगर कोई नंबर है उसका टूज कॉम्प्लीमेंट लेना है तो क्या करना होगा, पहले उसका कॉम्प्लीमेंट लिया, फिर उसका उसमें वन ऐड किया तो टूज आया, उसको फिर से कॉम्प्लीमेंट लेके फिर से वन ऐड करेंगे तो वापस नॉर्मल आ जाएगा जो पहले था। तो double complement is equal to same number जो पहले था वो, ठीक है। तो अब ये नंबर आ गया। अब क्या हमको क्या करना है, बीसीडी लेना है इसका। बीसीडी क्या होता है, बाइनरी कोडेड डेसिमल। तो बाइनरी कोडेड डेसिमल के अंदर क्या होगा कि आपको जो ये नंबर लिखे हुए हैं तो उसको फोर बिट के ग्रुप बनाने हैं अलग अलग, ठीक है। फोर बिट के अलग अलग ग्रुप बनाने हैं। तो क्या यहाँ से शुरू करेंगे राइट से, ये फोर का ग्रुप हो गया और यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे एक और जीरो लगा दीजिए, ठीक है। तो ये फोर बिट का ग्रुप है, इसको हम क्या लिखेंगे, जीरो वन जीरो जीरो क्या होता है, फोर होता है, और ये जीरो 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 वन क्या होता है, वन होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा फोर्टीन, ठीक है। समझ गए। टूज कॉम्प्लीमेंट लेना आपको समझ में आ गया होगा। टूज को पहले नॉर्मल में कैसे कन्वर्ट करना होता है बाइनरी नंबर के अंदर, कि टूज लिया, टूज का फिर उसमें वन, अपने टूज का कॉम्प्लीमेंट लिया, कॉम्प्लीमेंट लेके वन ऐड किया, वन ऐड करने पे हमको मिल जाएगा बाइनरी नंबर, ठीक है। और अगर वापस अगर इस बाइनरी नंबर को टूज में कन्वर्ट करना है तो क्या करोगे, फिर उसका कॉम्प्लीमेंट लोगे, फिर उसमें वन ऐड करोगे तो टूज मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर है वो सी है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
If alpha is 0.98, IC zero is 6 micro ampere and IB is equal to 100 milli sorry micro ampere for a transistor based amplifier, then value of IC। ठीक है, तो जो बीजेटी ट्रांजिस्टर है उसके अंदर आपको तीन फॉर्मूले आने बहुत जरूरी है, common base, common base configuration का, कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन और कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन का। ठीक है, इन तीनों के फॉर्मूले हैं क्या है वो तीनों आने चाहिए, और एक आपको अल्फा बीटा गामा का रिलेशन आना चाहिए। ठीक है, तो जो भी ट्रांजिस्टर का क्वेश्चन आएगा वो आप इजीली सॉल्व सॉल्व कर पाओगे। देखिए कॉमन इसके अंदर यूज होगा वो फॉर्मूला लिखता हूं मैं, IC is equal to beta IB plus one plus beta IC B zero लिखो, फिर आई सी जीरो लिखो, दोनों एक ही बात है। ठीक है, ये तो है कॉमन अमीटर कॉन्फ़िगरेशन का। ठीक है, कॉमन अमीटर कॉन्फ़िगरेशन का। Second IC is equal to होता है alpha I E plus IC B zero, ये किसका होता है, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन का, common base configuration. Third I E is equal to होता है gamma I C I B plus gamma I C B zero, ये किसका होता है, कॉमन कलेक्टर का, कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन का। ठीक है, एक तो ये तीनों फॉर्मूले याद करने, अगर ये तीनों आपको फॉर्मूले याद होंगे तो आप आराम से पता लगा पाओगे कि इनमें इन तीनों में से कौन सा फॉर्मूला यूज आएगा। तो यहाँ पे देखिए, एक तो आई बी दे रखा है और आई सी बी जीरो दे रखा है, अल्फा दे रखा है, तो आई बी हमको दे रखा है तो आई बी यूज आता है इसके अंदर, तो ये फॉर्मूला हमारा यूज होगा और उससे हम आई सी निकाल लेंगे। अब आपको इसके लिए जो अपने बीटा फॉर्मूले के अंदर बीटा है जबकि क्वेश्चन के अंदर अल्फा दे रखा है, तो आपको अल्फा बीटा गामा इन तीनों का रिलेशन आना जरूरी है। मैं आपको एक बार लिख के बता देता हूँ कि तीनों का रिलेशन क्या होता है। देखिए, अल्फा इज इक्वल टू होता है beta upon one plus beta, और बीटा इज इक्वल टू होता है alpha upon one minus alpha, ये याद रखना है। एक गामा इज इक्वल टू होता है बीटा प्लस वन और बीटा इज इक्वल टू होता है गामा माइनस वन, दूसरा ये याद रखना है। ठीक है, तीसरा आपको ये याद रखना है कि gamma is equal to one upon one minus alpha. आप निकाल भी सकते हो, अगर आपको अल्फा बीटा का रिलेशन पता है तो आप गामा का निकाल भी सकते हो और याद भी रख सकते हो, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। ठीक है, एक तो ये हो गया, और दूसरा आपको याद रखना है अल्फा और गामा के फॉर्म में, तो अल्फा इज इक्वल टू क्या होगा, gamma minus one upon gamma. ये तीनों इक्वेशन अगर आप ये रिलेशन है सब आपको अगर याद है तो आप कोई भी क्वेश्चन आराम से कर लोगे। अब देखिए यहाँ पे यूज आ रहा है क्या, IC is equal to beta IB या फिर आई बी बीटा कर सकते हैं plus one plus beta IC B zero. Okay, question के अंदर आई बी की वैल्यू दे रखी है, क्या है, हंड्रेड माइक्रो एम्पियर, ठीक है, ये हो गया हंड्रेड माइक्रो एम्पियर। बीटा की जगह अल्फा दे रखा है, अल्फा तो मैं इसको बीटा को अल्फा के फॉर्म में लिखूं अगर तो alpha upon one minus alpha आ गया, plus one plus alpha upon one minus alpha into I C B zero. I C B zero की वैल्यू है six micro ampere, six micro ampere, ठीक है। अल्फा की वैल्यू क्या दे रखी है हमको, नाइन्टी एट है, पॉइंट नाइन्टी एट, तो hundred micro ampere into point nine eight upon one minus point nine eight plus, ये इसको सॉल्व किया तो क्या आएगा, one upon one minus alpha into six micro ampere, तो हंड्रेड माइक्रो एम्पियर और यहाँ पे आ जाएगा point nine eight divide by point zero two plus one upon, यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट ज़ीरो टू, ठीक है, और इंटू आ जाएगा <clears throat> six, ये आएगा, ठीक है। तो अब देखिए सिक्स माइक्रो एम्पियर, यहाँ तक आपको समझ में आ गया ना। अब हमको क्या करना है, ये पॉइंट हटा दिया, मल्टी मल्टीप्लाई किया तो ये आ जाएगा यहाँ पे फोर नाइन ज़ीरो ज़ीरो मिली या फिर माइक्रो एम्पियर कर सकते हैं, ठीक है, माइक्रो एम्पियर मल्टीप्लाई किया और कुछ नहीं है, plus one divide by point zero two को अगर सॉल्व करें तो क्या आएगा, फिफ्टी आएगा, fifty into into six micro ampere into six micro ampere, ठीक है। तो ये आ गया फोर फोर पॉइंट नाइन। इसको माइक्रो को मिली में कन्वर्ट करने के लिए टेन रेस्ट पावर थ्री से अपन मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मतलब माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करें, ठीक है। तो ये फोर पॉइंट नाइन मिली एम्पियर आ गया, ठीक है। या फिर ये बोले अगर फोर फोर नाइन जीरो जीरो को टेन रेस्ट पावर थ्री से डिवाइड कर दिया तो मिली में आ गया, प्लस ये आ गया three hundred micro ampere, micro को मिली में करूं तो पॉइंट आगे आ जाएगा और आ गया मिली एम्पियर। इन दोनों को ऐड किया तो क्या आएगा फाइव पॉइंट टू मिली एम्पियर। तो आईसी की वैल्यू क्या आएगी फाइव पॉइंट टू मिली एम्पियर। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है इसके अंदर, ऑप्शन डी है वो सही। ये क्वेश्चन आया था टू थाउजेंड सिक्सटीन के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, threshold voltage VT is negative four. तो आपको मॉसफेट के बारे में कुछ आइडिया है? MOSFET N N channel MOSFET अगर पढ़े हम, ठीक है, तो उसके अंदर क्या होता है कि जो ग्राफ आता है ना वो इस टाइप से होता है ये, ठीक है। यहाँ पे होता है V P pinch off voltage, ठीक है, और उसके बाद ये ग्राफ इस टाइप से ऊपर बढ़ता है, ये होता है वी टी, VT, ठीक है, थ्रेशोल्ड वोल्टेज। और ये VGS is equal to VP होता है, यहाँ पे VGS की वैल्यू नेगेटिव होती है एन चैनल मॉसफेट के लिए। और जो एन चैनल मॉसफेट जैसे वर्क करता है ना, उसका जस्ट उल्टा करता है पी चैनल मॉसफेट, ठीक है। अगर एन चैनल मॉसफेट के अंदर VGS की वैल्यू है वो माइनस के अंदर है तो पी चैनल के अंदर वो प्लस होगी, ठीक है। एन चैनल मॉसफेट के अंदर VDS अगर प्लस में कनेक्ट है तो अपने पी चैनल मॉसफेट के अंदर माइनस में कनेक्ट होगा, रिवर्स है, पूरा रिवर्स है। तो एन चैनल मॉसफेट के अंदर क्या होता है कि जो थ्रेशोल्ड वोल्टेज है वो पॉजिटिव होता है, तो पी चैनल मॉसफेट होगा उसके अंदर नेगेटिव होगा। पर यहाँ पे क्या ऑप्शन दे रखा है, एन चैनल एनहेंसमेंट मॉसफेट है और दूसरा है वो एन चैनल डिप्लीशन मॉसफेट है और थर्ड ऑप्शन है वो पी चैनल डिप्लीशन मॉसफेट है। तो यहाँ पे जो मैंने ये ग्राफ बनाया है ये एन चैनल ई मॉसफेट का बनाया है, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन में ये डिप्लीशन मॉसफेट की जगह होना चाहिए था एनहेंसमेंट मॉसफेट, ठीक है। जस्ट रिवर्स होगा ये और इसका आंसर है वो सी होगा। जो भी एन चैनल मॉसफेट होता है ना उसका जस्ट रिवर्स जो भी वैल्यू है ग्राफ है सब उल्टा हो जाता है पी चैनल के अंदर। तो the threshold voltage is negative, अगर एन चैनल के अंदर पॉजिटिव है तो पी चैनल के अंदर वो चीज नेगेटिव होगी, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, सी होगा। नेक्स्ट देखिए, a master slave flip flop has the characteristic that. तो मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप ये होता है, इसके अंदर क्या होता है कि दो फ्लिप फ्लॉप है वो कनेक्ट होते हैं, जैसे एक जे के फ्लिप फ्लॉप उसके आगे एक और जे के फ्लिप फ्लॉप लगा होता है और उसका आउटपुट वापस फीडबैक हो रखा होता है। और इसके अंदर खास बात ये होती है कि जो क्लॉक होती है दोनों की कॉम्प्लीमेंट होती है, एक ही क्लॉक अगर वन है दूसरी क्लॉक है वो उसकी कॉम्प्लीमेंट जीरो होगी। कैसे, ठीक है, ये देखिए इसका आउटपुट ये कनेक्ट होता है इस टाइप से और यहाँ पे हमको आउटपुट मिलता है, साथ में यहाँ से फीडबैक हो रहा है, ठीक है। ये जे है, जे के, और ये क्लॉक है, इस क्लॉक के अंदर ये क्लॉक है, ठीक है। तो अगर इस क्लॉक का यहाँ पे वन होगा तो यहाँ जीरो होगा, सीधी सी बात है, ठीक है। ये जे है, ये के है और ये क्यू है और यहाँ पे आउटपुट क्यू है और यहाँ पे इसको फाइनल आउटपुट क्यू ही है। तो क्या होता है कि जब क्लॉक आई होती है, फर्स्ट जे के की बात कर रहा हूँ, जब क्लॉक आई होती है तो जब जे और के के अंदर जो भी चेंज करते हैं तो उसका आउटपुट हमें यहाँ पे मिलता है फर्स्ट, ठीक है। पर जब फर्स्ट की क्लॉक हाई होती है उस टाइम क्या होता है कि जो यहाँ पे नॉट गेट की वजह से सेकंड की सेकंड की क्लॉक क्या होगी, लो होगी, तो यहाँ जीरो होगा। अगर फर्स्ट के वन है क्लॉक में तो यहाँ सेकंड में जीरो होगा। और क्लॉक जीरो है तो फ्लिप फ्लॉप है हमेशा प्रीवियस वैल्यू देता है, जो पहले उसके अंदर वैल्यू सेव है वही देता है, कोई चेंज नहीं होता है। अगर हम उसमें इनपुट के अंदर कोई चेंज कर लेंगे ना तो भी उसका आउटपुट कोई चेंज नहीं आएगा, आपको पता ही है तो ठीक है। तो क्या होता है इसके अंदर कि जब फर्स्ट की क्लॉक वन है तो जगह के अंदर जो चेंज किया वो आउटपुट तो मिल गया, पर जो सेकंड जो ये इसको हम बोलेंगे मास्टर और इसको बोलते हैं हम स्लेव, ठीक है। तो जो मास्टर के अंदर चेंज हुआ वो स्लेव के अंदर नहीं हो, आ, हो पाता है, ठीक है। जैसे ही क्लॉक वन से जीरो हुई तो मास्टर की क्लॉक तो जीरो हो गई, पर उस टाइम क्या होगा, स्लेव की क्लॉक वन होगी, स्लेव की क्लॉक वन हो जाएगी। तो स्लेव की क्लॉक वन होते ही क्या होगा, मास्टर का जो आउटपुट है वो बाहर आउटपुट मिलेगा हमको, ठीक है। तो जब मास्टर की क्लॉक वन होगी उस टाइम स्लेव की जीरो होगी, जब स्लेव की क्लॉक वन होगी उस टाइम मास्टर की जीरो होगी। जब मास्टर की क्लॉक वन होगी उस टाइम जो चेंज किया है वो आउटपुट में मिलेगा, ठीक है। कब, जब स्लेव की क्लॉक वन हो जाएगी उस टाइम आउटपुट मिलेगा। तो ऑप्शन क्या है इसके अंदर, change in the input at master is immediately reflected in the output of slave. Immediately कभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दोनों की क्लॉक है वो कॉम्प्लीमेंट है, एक की अगर वन होगी दूसरी की जीरो होगी। अगर किसी भी फ्लिप फ्लॉप की अगर क्लॉक जीरो है तो आउटपुट को आउटपुट में कोई चेंज नहीं आता है, तो इमीडिएटली चेंज नहीं होगा। जब क्लॉक चेंज होगी ना उस टाइम उसका आउटपुट चेंज होगा। जब मास्टर की क्लॉक जीरो होगी और स्लेव की क्लॉक वन होगी उस टाइम आउटपुट चेंज होगा, ठीक है। तो ये गलत है। दूसरा ऑप्शन क्या है, input state of both the master and slave are affected at the same time. Same time कभी अफेक्टेड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब मास्टर की क्लॉक वन है तो स्लेव की जीरो है, तो सेम टाइम कैसे अफेक्टेड होगा? और स्लेव स्लेव की क्लॉक जीरो है तो आउटपुट चेंज नहीं हो सकता स्लेव का। थर्ड ऑप्शन क्या है, change in the output of slave follows the change in output of master. ये बिल्कुल सही है। क्यों? मास्टर का आउटपुट है वो सीधा इनपुट जाता स्लेव के अंदर, तो जो मास्टर का इनपुट गया वही तो स्लेव के अंदर उसका उसका तो आउटपुट आएगा वापस। जैसे मास्टर का आउटपुट आया, मान लीजिए क्यू है वन आया, जब क्लॉक चेंज होने के बाद जे पे वन जाएगा तभी तो आउटपुट वहाँ पे वापस जो स्लेव का आउटपुट है वो वन होगा ना। तो डिपेंड कर रहा है मास्टर के आउटपुट पे स्लेव का आउटपुट डिपेंड कर रहा है। तो ये बोल रहा है change in the output of slave follows the change in output of master. ये बिल्कुल सही है, जो मास्टर के आउटपुट है उसको फॉलो कर रहा है। ऑप्शन डी भी देख लीजिए, output state of both the master and slave are affected at the same time. Same time affected कभी नहीं होती है क्योंकि दोनों का क्लॉक है वो कॉम्प्लीमेंट है। इसका आंसर क्या है, सी है। देखिए, the frequency of an LC oscillator is W zero या फिर ओमेगा जीरो। अब देखिए फ्रीक्वेंसी क्या होती है एलसी ऑसिलेटर की होती है omega zero is equal to one upon root of L C.
ठीक है, one upon root of L C होती है। The plate of the parallel plate capacitor are pulled apart to twice the original distance. जो प्लेट थी उसको खींच के डबल कर दिया है। तो मान लीजिए पहले जो कैपेसिटर है उसका capacitance C is equal to था एप्सिलॉन ए अपॉन डी और फ्रीक्वेंसी थी one upon root of L C. Double कर दिया, उसका कैपेसिटेंस क्या होगा आफ्टर डिस्टेंस इज, देखिए डबल डिस्टेंस होने के बाद क्या होगा, C is equal to epsilon A upon two D. ठीक है, अब साथ में क्या है, and a dielectric constant K greater than one. Dielectric constant है के, उसकी वैल्यू वन से ज़्यादा है, तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट उसके बीच में रखा है प्लेटों के बीच में, तो उसका भी, उसकी वैल्यू भी साथ में आएगी मल्टीप्लाई में। तो अभी जो सी वन आया है, जो नया कैपेसिटेंस है वो क्या हुआ, epsilon A K divide by two D. तो इस नए की फ्रीक्वेंसी क्या होगी, omega one is equal to one upon root of L C dash, ये होगी। ठीक है, तो यहाँ पे मैं डब्ल्यू जीरो या फिर ओमेगा जीरो क्या लिख लिख सकता हूँ, root of L epsilon A upon D, ये हो गया। और W one dash is equal to क्या होगा, one upon root of L epsilon A K upon two D. ठीक है, तो देखिए one upon root of L epsilon A upon D ये था, और यहाँ पे था W one is equal to, ये डबल होने के बाद की फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, एल एप्सिलॉन ए साथ में के आ जाएगा और नीचे आ जाएगा टू डी आ गया। तो अगर मैं इसको डब्ल्यू वन को या फिर एप्सिलॉन वन को और ओमेगा वन को मैं ये लिखूँ one upon root of epsilon A L upon D, साथ में ये लिख लिखूँ अगर मैं आ, ये आ गया, उसके साथ में लिख दिया मैंने के अपॉन टू। ठीक है, तो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट इसको मैं लिख सकता हूँ ओमेगा ज़ीरो, तो ओमेगा वन इज इक्वल टू आ गया omega zero divide by root of K by two, या फिर omega one is equal to omega zero root of two upon K.
ठीक है, तो बाद में फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या होगी, omega zero root of two upon K, omega zero root of two upon K. ठीक है, तो ऑप्शन ए है वो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। ये क्वेश्चन आया था 2016 के अंदर। देखिए ये तो सबको पता है, ट्वेल्थ से पता है Kirchhoff current law is valid for DC और एसी दोनों के लिए वैलिड होती है, क्योंकि करंट है वो क्या होती है, टोटल करंट होती है, मतलब आ, जो vector addition of the current है वो क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए किरचॉफ के अंदर। तो देखिए एसी हो या डीसी हो जो भी हो, जैसे ये करंट आई वन है, आई टू है, आई थ्री है, आई फोर है और ये आई फाइव है, तो I one plus I two plus I three plus I four is equal to I five होगा, या फिर total vector addition of the total current is equal to zero होगा। ठीक है, तो इसका आंसर है वो both DC and AC current दोनों के लिए किरचॉफ करंट लॉ है वो वैलिड है। Okay, an amplifier with initial open gain of uh, 400 is used as a negative feedback amplifier. The feedback factor is 0.05. If the gain of the amplifier charges by changes है यहाँ पे by 10% due to temperature, then the closed loop gain changes approximately by. तो यहाँ पे हमको दे रखा है एक तो ओपन लूप गेन वो दे रखा है 400 एंड यहाँ पे जो बीटा है फीडबैक फैक्टर वो दे रखा है 0.05। ठीक है, और जो दे रखा है हमको चेंजेस है वो आ रहा है del A upon A is equal to 10%। ठीक है, तो close loop gain negative feedback का फॉर्मूला क्या होता है, A upon one plus A beta, उसके अंदर कितना चेंज आया वो हमको निकालना है। तो इसका अगर हम लॉग लें तो log A dash is equal to क्या होगा, log of A minus log of one plus A beta, ये होगा। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ इसको मैंने डिफ्रेंशिएट किया तो क्या आएगा, del A dash upon A is equal to del A upon A minus यहाँ पे आ जाएगा one upon one plus A beta, साथ में अगर डिफ्रेंशिएट ए का भी होगा तो यहाँ पे बीटा इंटू डेल ए। ठीक है, ये आ गया। अब क्या करेंगे हम, del A dash upon A dash या डैश आएगा इज इक्वल टू क्या आएगा कि हमने यहाँ पे दोनों को देखिए ये आ गया A upon one plus A beta और डेल ए को कॉमन ले लिया हमने। ठीक है, तो यहाँ आएगा one plus A beta minus beta into A into del A.
ओके, ये आ गया। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको मैं थोड़ा शिफ्ट करूँ यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे आ गया del A dash upon A dash is equal to, ये कैंसिल आउट हो गया इसमें, तो ये आ गया one upon A one plus A beta into del A. Del A upon A की वैल्यू दे रखी है, तो del A dash upon A dash equal to क्या आएगा, यहाँ पे आएगा टेन परसेंट और यहाँ पे आ जाएगा one upon one plus A beta. One plus A की वैल्यू फोर हंड्रेड है, बीटा की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है, तो इनका आएगा ten percent divide by one plus twenty, तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव के आसपास परसेंटेज के अंदर। ऑप्शन इसका कौन सा होगा, तो इसके अंदर चेंज क्या आएगा, total change gain, close loop gain में चेंज क्या आएगा, वो आएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का। ऑप्शन सी है वो करेक्ट होगा। What is the value of the least significant bit of an 8 bit digital to analog converter for 0 to 12 volt range? तो यहाँ पे आपको रेजोल्यूशन निकालना है, और रेजोल्यूशन का फॉर्मूला मैंने एक बार अपने क्लास ली उस टाइम भी डिस्कस किया था। रेजोल्यूशन का फॉर्मूला होता है V R divide by two raise to power N minus one. ठीक है, यहाँ पे रेंज दे रखी है, वी आर क्या रेंज है ट्वेल्व पॉइंट एट दे रखा है हमको, divide by two raise to power N, N है एट बिट माइनस वन, इसको सॉल्व करेंगे twelve point eight divide by two raise to power eight होता है two fifty six minus one two fifty five. ठीक है, टू फिफ्टी फाइव आ गया। तो अब मैंने ट्वेल्व पॉइंट फाइव को टू फिफ्टी फाइव से डिवाइड किया तो कितना आएगा, इसका सॉल्यूशन देखिए, वन ट्वेंटी एट टू से होता है टू फिफ्टी सिक्स, तो इसका आंसर भी आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव वोल्टेज। ठीक है, इसका आंसर क्या आएगा, ए आएगा। साथ में ये तो रेजोल्यूशन का था। उसके बाद अगर आपको पूछा जाए परसेंटेज रेजोल्यूशन, तो परसेंटेज रेजोल्यूशन का फॉर्मूला होता है, वो होता है one divide by two raise to power N minus one into hundred. ठीक है, परसेंटेज रेजोल्यूशन का ये फॉर्मूला है। ओके, चलिए, if the distance between two adjacent peak of the x-axis is 2 centimeter on the CRO screen in which the time per division control is, uh, set at 1 millisecond per division, then the frequency of the signal is. तो हमको फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है यहाँ पे, और हमको दे क्या रखा है यहाँ पे, एक तो डिस्टेंस दे रखी है, वो दे रखी है टू सेंटीमीटर, और टाइम दे रखा है, वो दे रखा है हमको क्या है वन मिली सेकेंड पर डिवीजन है। तो अगर टाइम पीरियड निकालना हमको तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, two into one millisecond. Millisecond को मैं लिखता हूँ ten raise to power minus three, ten raise to power minus three, तो टोटल टाइम आ गया two into ten raise, time period आ गया, ये आ गया। अब टाइम पीरियड ये आया तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, वन अपॉन टी होगी, तो frequency is equal to one upon T is equal to one upon two into ten raise to power minus three, और टेन रेस टू प्लस थ्री ऊपर चला गया, हंड्रेड हो गया, डिवाइड बाई टू थाउजेंड हो गया, डिवाइड बाई टू किया तो फाइव हंड्रेड हर्ट्ज आ गया। ऑप्शन है इसका कौन सा, डी। ये क्वेश्चन आया था टू थाउजेंड सेवनटीन के अंदर, ठीक है। <clears throat> चलिए, good evening. Okay, the decimal equivalent of the hexadecimal number is, तो इसका डेसिमल इक्विवेलेंट क्या होगा बताइए आप, क्या होगा इसका? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, कुछ नहीं करना है। ये ए लिखा, ये थ्री है, ये बी है, और राइट से लेफ्ट की ओर बढ़ना है और मल्टीप्लाई, मतलब टेन रेस जो भी है अभी हेक्साडेसिमल लिखा हुआ है तो हेक्साडेसिमल की पावर से उसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो हेक्साडेसिमल मतलब सिक्सटीन की पावर जीरो, इसको मल्टीप्लाई करना है सिक्सटीन की पावर वन से, और इसको करना है सिक्सटीन की पावर टू से। तो ए है, ए को अगर बाइनरी में क्या होगा, ए का डेसिमल क्या होगा, डेसिमल होगा ten, ten into sixteen raise to power two plus three into sixteen plus B क्या होता है, बी को लिखते हैं इलेवन, इलेवन इंटू वन, तो क्या आएगा, आ, इसको यहीं पे लिखता हूँ two fifty six into ten plus forty eight plus eleven, तो ये हो गया हमारे two five six zero plus forty eight plus eleven, तो ये आ गया two five six zero plus fifty nine is equal to, यहाँ पे आ गया two six one nine in decimal. Option C है वो करेक्ट ऑप्शन होगा इसका। ओके, बाकी आपको डेसिमल बाइनरी तो ये हम बहुत पहले सीख चुके हैं। अब देखिए simplification of the following Boolean expression. इस बुलियन एक्सप्रेशन को हम दो टाइप से सिंप्लीफाई कर सकते हैं। एक तो अपने बुलियन मिनिमाइजेशन टेक्निक है बुलियन थ्योरम की, और सेकंड हम के मैप से, पहले हम इससे करते हैं और दूसरी बार हम सेकंड बार के मैप से करके भी इसका सॉल्यूशन फाइंड करेंगे, ठीक है। तो y is equal to क्या दे रखा है यहाँ पे, A bar B bar C bar plus A bar B C bar plus A B bar C bar plus A B C bar. यहाँ पे मैंने कॉमन लिया ए बार सी बार, अंदर बचा बी बार प्लस बी, फिर मैंने यहाँ पे कॉमन लिया ए सी बार, तो अंदर बचा बी बार प्लस बी। आपको पता होगा और थ्योरम के अंदर B bar plus B is equal to होता है वन, क्योंकि अगर बी बार अगर वन है तो बी क्या होगा, जीरो होगा कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। अगर बी बार जीरो है तो बी क्या वन होगा, वन प्लस जीरो वन होता है, ओके ये वन हो गया। A bar C bar dot one plus A C bar one, यहाँ पे मैंने कॉमन लिया सी बार को, अंदर आया ए बार प्लस ए, और A bar plus A is equal to one होगा, इसका आंसर आएगा सी बार। ये तो हो गया मिनिमाइज टेक्निक से। सेकंड, हम इसको अगर सॉल्यूशन अगर फिक्स नहीं हो तो हम के मैप से कर सकते हैं। के मैप से कैसे करेंगे, देखिए ये हो गया ए बार, ये A B bar C bar, B bar C, B C, B C bar. Okay, first दे रखा है A bar B bar C bar, A bar B bar C bar की जगह वन किया, फिर दे रखा है A bar B C bar, A bar B C bar की जगह वन किया, उसके बाद A B bar C bar, A B bar C bar की जगह मैंने वन रखा, उसके बाद आया A B C bar, A B C bar, ये वन किया। यहाँ से ग्रुप बनेगा, कौन सा बनेगा बताइए, पैरेलल, पैरेलल सॉरी पेयर बनेगा या फिर क्वाड बनेगा? तो आपको पता होना चाहिए कि ए से एक अपने क्वाड बन सकता है, और क्वाड में देखिए ए और ए बार कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पे बी बार और बी कैंसिल आउट हो गया, इसका आंसर सीधा सी बार आ रहा है। तो के मैप बहुत ज़्यादा ईजी है, किससे, मिनिमाइज टेक्निक है उससे, ठीक है। तो के आपने बुलियन एक्सप्रेशन के थ्रू अपन मिनिमाइज करते हैं ना, बुलियन टेक्निक, उससे ज़्यादा ईजी है अपने के मैप से करना। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन ये, अब इसके अंदर क्या दे रखा है देखिए, two diode silicon and germanium are connected in parallel as shown in the figure. Determine the output uh, voltage V0. The cut in voltage of uh, for germanium and silicon diode are 0.7 and 0.2. तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें कनेक्शन कौन सा रहेगा और कौन सा बचेगा। यहाँ पे सिलिकॉन और जर्मेनियम, तो जहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप कम होता है वहाँ उसके थ्रू करंट फ्लो होगी, ठीक है। एक जहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप कम हो रहा है उसके थ्रू करंट फ्लो होगी। तो यहाँ पे जर्मेनियम की पे तो 0.2 वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, जबकि सिलिकॉन पे है वहाँ पे हो रहा है, इसका जो कट इन वोल्टेज है वो 0.7 है। तो इसका सर्किट कैसे बनेगा, यहाँ पे बन जाएगी 0.2 डिप्लेशन रीजन या फिर वोल्टेज, ठीक है, 0.2 का, और ये 10 है। उसके बाद यह वी आउटपुट जो हमको निकालना है, और ये ऐसे कनेक्शन है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक बैटरी बना सकता हूँ 10 वोल्ट की, ओके। तो ये हो गया अपने 10 वोल्ट की बैटरी, और ये इस टाइप से कनेक्ट है यहाँ से, प्लस माइनस 10, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लूप लगाया, तो क्या आएगा, minus ten plus zero point two plus V output is equal to zero. तो V output is equal to क्या आएगा, ten minus zero point two is equal to nine point eight voltage. ठीक है, तो इसका आंसर है डी, नाइन पॉइंट एट वोल्टेज। यहाँ पे अगर वोल्टेज है सिलिकॉन का कम होता पोटेंशियल बैरियर पे, या फिर वोल्टेज ड्रॉप या सिलिकॉन का होता थ्री और जर्मेनियम, जर्मेनियम का होता जीरो पॉइंट सेवन, तो कनेक्शन सिलिकॉन के थ्रू होता और वहाँ पे एक बैटरी बनती है और बैटरी की जगह हमको जो वैल्यू दे रखी है पेपर के अंदर वो लिखनी होती है। ठीक है, और उसके बाद लूप लगाया और उसका सॉल्यूशन मिल गया। इसका आंसर है वो डी है। In two's complement representation the number one zero one one zero one, ठीक है, रिप्रेजेंट द डेसिमल नंबर। तो ये टूज दे रखा है, उस टूज को पहले हम बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे। कैसे, टूज का पहले वंस और उसके बाद, तो फर्स्ट हम क्या करेंगे, इसका कॉम्प्लीमेंट लेके फिर वापस इसको टूज में लाएंगे तो बाइनरी में आ जाएगा। ठीक है, डबल बार टूज लेने पे बाइनरी जो नॉर्मल नंबर है बाइनरी का वो आ जाता है। तो देखिए ये टूज है, तो इसको मैं वापस बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करूंगा, फर्स्ट इसको कॉम्प्लीमेंट लेते हैं, इसका इसका कॉम्प्लीमेंट कैसे लेंगे, इसको मैक्सिमम से माइनस करना है, तो क्या आएगा zero one zero one zero zero one zero. उसके बाद हमको ये तो आ गया वन, टू लेना, इसमें वन ऐड किया तो one one zero one zero zero one zero, ये ये आ गया नॉर्मल बाइनरी। अब इसको हम डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा, two raise to power zero, two raise to power one से मल्टीप्लाई किया, इसको टू रेस टू पावर किया थ्री से और इसको किया सेवन से, तो इसका मतलब क्या हो गया sixty four plus eight plus two plus one is equal to seventy five. तो इसका आंसर है वो कौन सा होगा, बी होगा। ठीक है, इसका आंसर कौन सा होगा, बी होगा। चलिए देखिए, आ, ये जो क्वेश्चन था वो कब आया था, नाइन टू थाउजेंड नाइनटीन के अंदर आया था। The circuit of following figure used an ideal operational amplifier for small position small positive value of V in the circuit work as. तो देखिए अगर मैं सीधा बताऊं इसका आंसर, तो इसका आंसर है अपने लॉगरिथमिक एम्पलीफायर, और प्रूव करूं तो भी बता सकता हूं ये लॉगरिथमिक एम्पलीफायर है। तो आपने ये पढ़ रखा होगा कि जो अपने नेगेटिव फीडबैक एम्पलीफायर होता है उसके अंदर ये वर्चुअली कनेक्टेड होता है आपस में। ठीक है, इसका मतलब ये जीरो है तो यहाँ पे भी जीरो होगा, और उसके बाद हमको करना होता है I one is equal to I two. ठीक है, तो I one क्या होगा, I one is equal to I two हमने किया, तो I one तो है हमारे पास V in minus zero divide by R, और आई टू क्या है, आई टू की वैल्यू है जो डायोड है, डायोड के अंदर से करंट फ्लो होती है उसकी वैल्यू होती है I zero e raise to power V D diode voltage divide by eta V T.
ये होता है, ठीक है। तो ये आई टू करंट है। अब I one is equal to I two करना है हमको, I one की value I one is equal to हमने आई टू किया अगर, तो क्या आएगा V in divide by R is equal to I zero e raise to power V D. V D की जगह वी आउटपुट लिखेंगे और वी आउटपुट क्या है, जीरो माइनस वी आउटपुट है, माइनस में आएगा, minus V zero divide by eta V T, ठीक है। अब, अब हमने ये किया कि इस आई जीरो को शिफ्ट कर दिया नीचे की ओर, तो V in divide by R I zero is equal to e raise to power minus V zero upon eta V T. Log, log लिया दोनों साइड में, तो ये आ गया log V in divide by R I zero is equal to minus of V output upon eta V T. तो V output is equal to आएगा minus of eta V T log V in upon R I zero. तो ये इसका <clears throat> सॉल्यूशन आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, ए लॉगरिथमिक एम्पलीफायर। अब ये डायोड फीडबैक की जगह अगर इनपुट में लगा होता, रेजिस्टेंस पे यहाँ पे लगा होता ये डायोड, तो ये क्या होता, एक्सपोनेंशियल एम्पलीफायर। अगर इनपुट पे ये डायोड लगा होता ये तो एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल एम्पलीफायर होता। आप एक बार इसको सॉल्व करके देखना, यही तरीका रखना, I is equal to I two करना, I one की जगह I zero e raise to power V, e raise to power V D upon eta V T करना, और आउटपुट में लिखना माइनस, आउटपुट करंट क्या होगी, minus V zero upon R होगी। तो वी जीरो देखिए मैं आपको करके बता देता हूँ। देखिए अगर डायोड इस टाइप से होता, डायोड यहाँ पे होता, ठीक है, और ये आर एफ होता, तो वी आउटपुट क्या आता, तो इसका सॉल्यूशन क्या होता कि देखिए I one is equal to I two करते, ये कनेक्ट करके, और I one की जगह लिखते हैं I zero e raise to power V in upon eta V T is equal to zero minus V output upon R F. तो V output is equal to क्या आ जाता, R F I zero e raise to power upon eta V T. तो यहाँ पे वी आउटपुट है, आ, ये जो एम्पलीफायर होता है वो क्या होता, एक्सपोनेंशियल एम्पलीफायर। ओके, तो इसका जो आंसर है वो क्या है, लॉगरिथमिक एम्पलीफायर। चलिए नेक्स्ट देखिए, an electrical device operate on 9 volt and has a resistance of 21 ohm. It is connected at the power supply of 120 volt output through a transformer. The current in the primary of the transformer is, current निकालनी है हमको। तो अगर हम आउटपुट के पावर निकाले अगर तो क्या होगा, V upon V square upon R होगा, ठीक है। तो P is equal to क्या आएगा, वी स्क्वायर में वी की वैल्यू रखी नाइन का स्क्वायर डिवाइड बाई ट्वेंटी वन, तो ये हो गया eighty one divide by twenty one, तो आ, क्या हो गया थ्री सिक्सटी थ्री थ्री पॉइंट, फिर बचा हमारे seven three point eight five के आसपास वॉट के पास पावर आएगी, ठीक है। तो पावर कंज्यूम हुई वो इतनी हुई। अब ये पावर कंज्यूम हुई उसके लिए जो करंट लगेगा वो इनपुट करंट होगा, आउटपुट करंट होगा, ठीक है। तो क्या होगा, P is equal to V I होता है, तो यहाँ पे थ्री पॉइंट एट फाइव रखा और इनपुट वोल्टेज क्या है टू ट्वेंटी वोल्ट है, वन ट्वेंटी वोल्ट है, क्या टू ट्वेंटी वोल्ट है, कितनी है वन ट्वेंटी वोल्ट है इंटू आई, तो यहाँ से I is equal to क्या आएगा three point eight five divide by one twenty, तो इसका हम सॉल्व, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा देखिए, ट्वेल्व जीरो पॉइंट फिर आ गया जीरो, ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स होता है, तो ये हो गया थ्री, फिर बच्चा पीछे टू और फाइव आ गया फोर, फोर नहीं टू आएगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा अपने ऑप्शन ए zero point zero three two, ठीक है। तो इसका आंसर होगा करा option A zero point zero three two ampere है वो इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, the frequency of oscillator of an LC के सर्किट इज, ये क्वेश्चन रिपीट हो रखा है, ये क्वेश्चन 2016 के अंदर भी आया था और मैंने इसका आंसर भी करवाया अभी, आ, वो है W upon two upon root K, W into root two upon K, ठीक है। तो ये भी मैंने सॉल्व करवाया पहले, ये क्वेश्चन वापस रिपीट हुआ है यहाँ पे, ओके। तो ये सब क्वेश्चन थे जो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर आए हैं। और अभी कल अपने पाड़ेकर सर और अमृता मैम भी जो प्रीवियस के अंदर जो क्वेश्चन आ रखे हैं उनका डिस्कशन करेंगे, तो आप ज़रूर देखना नौ बजे। और बाकी जो सब्जेक्ट है जैसे लाइफ साइंस है, केमिकल साइंस है, या फिर बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, इन सब के प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन है वो भी डिस्कशन हो रहे हैं साथ में। तो आपके कोई रिलेटिव है जो बीएससी कर रहा है केमिस्ट्री के अंदर, मतलब वही एमएससी करना चाहता है केमिस्ट्री के अंदर या फिर मैथमेटिक्स के अंदर या फिर बायोलॉजी के अंदर, तो आप ज़रूर उस जो सॉल्यूशंस का डिस्कशन है उसको देखिए और उनको बताइए और वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.